तो आज शाम छः बजे होने वाला है मौत का खेल oldtrafford पे और उसका सीधा प्रसारण किया जाएगा Onemufc पे शाम पाँच बजे से डिस्कशन के साथ। तो जुड़ना मत भूलना। और आज बहुत बड़ा दिन है क्योंकि आज टकराने वाले हैं दो हमारे गंजे manager pep guardiola versus erik ten hag. एक आपका जो आप कह सकते हो गुरु है, दूसरा उनका शिष्य, आप चेला कह सकते हो। एंड पिछली बार जब इस गुरु चेले की लड़ाई हुई थी अभी कुछ टाइम पहले अक्टूबर में, तब उसमें गुरुजी ने सुताई कर करके कर करके बंदर के पिछवाड़े की तरह हमारी गुद्दी लाल, ना गुद्दी नहीं सॉरी, हमारा पिछवाड़ा लाल कर दिया था। यूनाइटेड वर्सेस सिटी हमेशा एक बहुत ही हाईली एंटिसिपेटेड फिक्चर रहा है पूरे premier league के, अभी जब से उन्होंने टेक ओवर किया है मैन सिटी ने। एंड स्पेशली पिछले दस साल में मैन सिटी के ऊपर हम लीग टेबल में फिनिश नहीं कर पाए हैं। जब से सर एलेक्स फर्गुसन गए हैं तब से सिटी ने हमेशा यूनाइटेड के ऊपर फिनिश किया है। सिटी ने इस दौरान बहुत सारी टाइटल्स जीते हैं, एक्सेप्ट फॉर चैंपियंस लीग उन्होंने हर एक ट्रॉफी जीत रखी है। यूनाइटेड पिछले छः साल में ट्रॉफी नहीं जीता है। पिछली साल यूनाइटेड अपने दोनों गेम सिटी के अगेंस्ट हारा था। इस बार वो ऑलरेडी जो अवे फिक्चर था वो सिक्स थ्री से हार चुके हैं। और यहाँ पर आठवीं बार हो सकता है जब मैनचेस्टर सिटी यूनाइटेड के ऊपर एक लीग डबल कर सकती है। लेकिन आखिरकार बदला क्या है पिछले वाले सिटी वाले फिक्चर से, पिछले डर्बी से अभी तक कितने चेंजेस आए हैं? तो उस डर्बी में आपने देखा था कि ये टीम जब शुरुआत में दो गेम हारी थी, फिर उसके बाद इन्होंने लिवरपूल को हराया था, इन्होंने आर्सेनल को हराया था, इन्होंने स्पर्स वगैरह को हराया था, लेकिन उसके साथ ही साथ इन्होंने कोई भी एक सॉलिड टीम तैयार करके नहीं रखी थी। इनकी प्लेइंग इलेवन डिसाइडेड नहीं थी। इन ये, ये जो ट्वीक्स एंड चेंजेस करे जा रहे थे। इस टाइम पर आते आते आपको पता है कि यूनाइटेड को अपना प्लेइंग इलेवन पता है। erik ten hag अपने प्लेयर्स से बहुत ज़्यादा डिमांड्स रख रहे हैं और वो प्लेयर्स उन डिमांड्स को फुलफिल कर रहे हैं। अब सिटी को हराने का तरीका क्या है? देखो, सिटी खेलती है आपके अगेंस्ट हाई प्रेस और हाई प्रेस के साथ हाई इंटेंसिटी फुटबॉल। अब लिवरपूल क्यों सिटी को मैच कर पाती है? क्योंकि लिवरपूल खेलती है काउंटर प्रेस और काउंटर प्रेस के बाद वो करते हैं एक्सटेंसिव आपकी तरह विंग्स से अटैक। और आपको पता है कि सिटी अपने विंग बैक्स को बहुत ज़्यादा यूज़ करती है अपने अटैक में, जहां आपके जो जॉ कैंसिल हुए हैं वो इन्वर्टेड रन्स बनाते हैं। और आपको पता है कि जब कोई प्लेयर इन्वर्टेड रन्स बनाएगा तो उसका जो पीछे का स्पेस है लेफ्ट बैक फ्लैंक का, राइट बैक फ्लैंक का, तो वो ओपन होके जा रहा है। अब आपके पास स्पेसी विंगर्स हैं उन स्पेसेस को एक्सप्लॉइट करने के लिए। यूनाइटेड ने पिछली बार जो गलती की थी, they were very lacklustre in their passing, they were very very lethargic the way they carried out their game. उनका प्रेस बहुत ख़राब था, उन्होंने हाई लाइन मेंटेन करने की कोशिश की जिसकी वजह से वो कंप्लीटली एक्सपोज हो गए। उनका पासिंग जो था वो बहुत ज़्यादा ख़राब था, वो ईजिली पोजीशन गिव अवे कर रहे थे, जिसके चक्कर में हमने चार गोल फ्री फालतू के खाए। और अगर वो चार गोल आप हटा दोगे तो मैन सिटी उस गेम में इतना बढ़िया नहीं खेली थी जितना स्कोर लाइन दिखाती है। क्यों? क्योंकि मैन सिटी को मेहनत नहीं करनी पड़ी एक भी गोल के लिए। उनको अगर मैं haaland वाला वो तीसरा जो उनका मैन सिटी का तीसरा गोल था और haaland का दूसरा, वो हटा दूं और उनका जो आखिरी गोल था वो हटा दूं, तो आप देखोगे कि जितने भी गोल स्कोर हुए हैं सारी की सारी यूनाइटेड की ही मिस्टेक्स रही थी। बट फिर अल्टीमेटली आप ये भी कह सकते हो कि गोल्स होते ही मिस्टेक्स की वजह से हैं। यूनाइटेड के rashford अभी पिछले सात गेम में लगातार स्कोर करते हुए आ रहे हैं। आपको पता है पिछले पांच premier league गोल में लगातार गेम्स में वो लगातार स्कोर कर चुके हैं। एंटनी अभी पिछले गेम में स्कोर किया है भाई, ब्रिलियंट गोल। अब यहाँ पर टीम अपडेट्स ये हैं कि डिएगो डेलो अवेलेबल नहीं है, आपके Wout Weghorst रजिस्टर कर लिए गए हैं but he won't be available for tomorrow's fixture. आपको पता है कि भाई एंटनी मार्शल के बारे में जब कल erik ten hag से पूछा गया तो erik ten hag ने यही कहा कि अभी उनके फिटनेस लेवल पे मैं क्लैरिटी नहीं दे सकता, वो सब हमें कल पता चलेगा। तो eventually I am counting on Anthony Martial to be included in the match day squad. अब ये कह पाना मुश्किल है क्या वो स्टार्टिंग इलेवन में जगह बना पाएंगे या नहीं। इसके साथ ही साथ एलेक्स you know अलेहांद्रो गर्नाचो अगर लेफ्ट विंग पर यूज होने वाले हैं तो Rashford has to play through the middle, क्योंकि आपके पास कोई और अटैकर है नहीं जो कि you know through the middle खेल पाए। लेकिन क्या ये अलेहांद्रो गर्नाचो के लिए बहुत जल्दी गेम नहीं है? मतलब एक इतना बड़ा फिक्चर, और देखो this could be the fixture जहां पर हमें अलेहांद्रो गर्नाचो को और ज़्यादा एक एक्सपोजर मिलता दिखेगा एंड वहां पर उनका रियल टेस्ट होगा बड़े नामों के अगेंस्ट, एक बेटर डिफेंडर के अगेंस्ट। यहाँ पर समझने वाली बात यह है कि इस टीम को संभालने के लिए जो आदमी चाहिए वो है casemiro. और ये अगर मैं देखूँ, ये, ये भाई एंड टू एंड फाइट होने वाली है between United and Man City in each and every department. अगर आप डिफेंस में देखोगे उनके पास आज जॉन स्टोन्स नहीं है, Laporte and maybe Akanji might play, क्योंकि पिछली बार जब नाथन एके अकांजी खेले थे तो हमें हमारे फॉरवर्ड्स को बिल्कुल बुली कर रखा था, अकांजी और नाथन एके ने आउटपेस कर रखा था मार्कस rashford को। एंड अब उस टाइम पर मार्कस rashford का जो सीजन में एकदम से आप कह सकते हो कॉन्फिडेंस बिल्ड होना शुरू हुआ था, अभी वो आप ये तो आप कंफर्म कर सकते हो कि rashford का कॉन्फिडेंस अभी पीक पे है और इस कॉन्फिडेंस को rashford को आज कन्वर्ट करना पड़ेगा परफॉर्मेंस में, गोल्स में, क्योंकि देखो आपको अगर City के अगेंस्ट जीतना है तो आपको उनको आउटस्कोर करना पड़ेगा। चेल्सी को अभी उन्होंने भाई कतई सुताई दे दी है और उसके बाद वो साउथहैम्पटन के अगेंस्ट अभी E F L cup में बाहर हो गए। अब जब भी City की टीम हारती है ना तो वो एक पूरे अटैकिंग माइंडसेट के साथ आते हैं और फिर आपको पता है भाई City रुकती नहीं है, City रिलेंटलेस खेलती है एंड हम बहुत बार सफ़र कर चुके हैं। लेकिन ऐसा नहीं कि यूनाइटेड की टीम जो है वो इस City टीम को हरा नहीं सकती। हम इससे ख़राब दौर में City के अगेंस्ट खेले और हमने City को हराया है। बट एक जो, एक जो सिनेरियो हमारे अगेंस्ट जा रहा है वो ये है कि oldtrafford पर खेलते हुए City का पलड़ा भारी रहा है। जैसे हम एतिहाद पे जाते हैं तो एतिहाद पे हमारा पलड़ा भारी रहा है। इस फिक्चर में जो अवे टीम खेलती है वो हमेशा डोमिनेट करती है होम टीम को। I just don't want this to happen this time around, क्योंकि आप ten hag के अगर स्टेटमेंट सुनोगे आज की डार्बी को लेकर, उन्होंने क्लियरली ये चीज़ बोली है कि देखो for me my team should give everything on the pitch, और अगर हम जीतने के लिए नहीं खेल रहे हैं तो फिर हमें नहीं खेलना चाहिए। And this should be the, the mentality in each and every player. क्योंकि आप देखो, आप अगर इस डार्बी में या किसी भी बड़े मैच में अगर इस मेंटेलिटी के साथ जा रहे हो कि हमें सिर्फ ड्रॉ खेलना है, तो आप कभी वो गेम जीत नहीं पाओगे। You have to go with the mentality कि नहीं भाई, मुझे यहाँ पर इस गेम में पूरे पूरे मैक्सिमम पॉइंट्स निकाल के लेके आने। एंड फुटबॉल एक मोमेंट्स का गेम है। यहाँ पर अगर यूनाइटेड ने हालैंड को रोक रखा, फोडेन को रोक रखा, क्योंकि ये दो प्लेयर्स वो हैं जो कि पिछले मैच में आपके अगेंस्ट हैट्रिक स्कोर करके गए थे। हालैंड का पांच गोल इन्वॉल्वमेंट था पिछले गेम में, पिछली डार्बी में। नाउ अगर आपको अर्लिंग हालैंड को रोकना है तो भाई आपको पासिंग लेन्स ब्लॉक करनी पड़ेंगी केविन डिब्रुइना की, क्योंकि Kevin De Bruyne is the guy जो कि हमेशा अर्लिंग हालैंड के लिए डिलीवरीज बनाता है। ऑल्सो अगर मारेज खेल रहा है राइट विंग पे तो लूक शॉ को बहुत ही सतर्क रहना पड़ेगा। lisandro martinez और रफाल वरान के साथ साथ casemiro को पूरा हम, हमारा जो डिफेंस लाइन है उसको कवर देना पड़ेगा, क्योंकि पिछली बार जब casemiro आया था सेकेंड हाफ में उसके बाद हम थोड़ा स्टेबल दिखे थे शुरुआत में, क्योंकि हमने मैकटॉमने खिला रखा था एरिक्सन के अलॉन्ग साइड, तो हम बहुत ज़्यादा खराब थे ना। मैकटॉमने अलॉन्ग साइड एरिक्सन या को, आप मैकटॉमने को किसी के भी अलॉन्ग साइड रख दो, is a disastrous solution for a derby match, क्योंकि सिटी जैसा प्रेस करने वाली टीम के अगेंस्ट आप मैकटॉमने जैसे एक हैवी टच प्लेयर को अगर रख रहे हो जिसका पासिंग जो एक गेम है वो बहुत ही ज़्यादा एवरेज है, तो you are already in a big big trouble. And यहाँ पर समझने वाली बात यह भी है कि यूनाइटेड के केस में उनकी जो बैकलाइन है आज थोड़ी सी वल्नरेबल दिखेगी, क्योंकि राइट हैंड साइड पर आपके डिएगो डेलो, जो इन फॉर्म डिएगो डेलो हैं वो नहीं खेल रहे होंगे, एरॉन वैन बिसाका खेल रहे होंगे। और एरॉन वैन बिसाका ने इस सीजन में इतने गेम्स खेले नहीं है और अभी तक जितने भी गेम्स में वो अच्छा खेले वो कोई भी उनका गेम बड़े ओपोनेंट के अगेंस्ट नहीं आया। तो that is a big big bigger concern for me. Also Licha has to start, Lisandro Martinez Raphael Varane की जोड़ी सेंटर बैक डिपार्टमेंट में चाहिए। लेफ्ट बैक पर it it should not be Tyrell Malacia. Malacia अपने जो मार्कर है उसको बहुत मिस करते हैं। Malacia Malacia is pretty young, तो अभी वो एक्सपीरियंस नहीं है premier league का, and this is a very very huge game for Tyrell Malacia, तो I don't want him to start, कहीं वो एक्सपोज हो जाए और फिर उनका जो कॉन्फिडेंस है वो शटर हो जाए। We need an experience player है। लूक शॉ जिस तरह की फॉर्म में है, Luke Shaw has to start this game. Midfield में बात करूं तो कोई चेंज करने की जरूरत है नहीं आपको। Casemiro, Eriksen and Brunofernandes. And देखो यार, आज के गेम में Bruno needs to make sure that he is losing possession very very less, क्योंकि आपको देखो एक चीज़ आपको समझनी पड़ेगी, ब्रूनो जैसा प्लेयर रिस्क लेता है, लेकिन ब्रूनो जैसे प्लेयर के रिस्क लेने की वजह से हम पोजेशन बहुत गिव अवे करते हैं, और इन बड़े मैचेस में जहां क्वालिटी सामने वाली टीम के अंदर बहुत ज़्यादा है तो आप फिर काउंटर की सिचुएशन फेस करते हो, जैसे हमने पिछली बार की थी। वो हीरोइक पासेस नहीं चाहिए, आराम से बिल्डअप करो, keep the ball with yourself, do not give the ball to City. और उनको तो ये बिल्कुल ही मत करना कि भाई तुम बॉल ले लो हम काउंटर पे खेलेंगे। Remember last year's derby Old Trafford पे, they had more than seventy percent of the possession और उसके बाद दे मेड जीरो सब्सटीट्यूशंस। वो गेम आप नहीं देखना चाहते ओल्ड ट्रेफर्ड पे, क्योंकि अभी तक का जितना मोमेंटम है वो आपका फिर किसी मतलब का नहीं रहेगा अगर आप इस डार्बी में कंपटीशन ही पुटअप नहीं कर पाए। ऑल्सो मुझे एक बात ज़रूर कहनी है कि कोई भी अगर फ़ैन ये सोच रहा है कि we can't win this derby, we can win this derby, but at the same time if we end up losing this derby the season won't, won't be over for us. अगर हम डार्बी जीत जाते हैं the season won't be over for us by then as well. ऐसा नहीं हो कि हम डार्बी जीत गए तो हम चैंपियनशिप जीत गए, हमने premier league जीत ली, नहीं। Winning a derby is about pride, winning the derby is about bragging rights. And देखो डार्बी में जाते में current run of form goes out of the window, because derby में प्रेशर इतना ज़्यादा होता है ना फैन बेस का। और यहाँ पर आज हमें ओल्डट्रैफर्ड की ज़रूरत पड़ेगी। Old Trafford has to be very very vocal, क्योंकि अगर आप मैच अपने होम टर्फ पे खेल रहे हो, आपका फैन बेस अगर आपके पीछे आपकी आवाज़ बन के नहीं खड़ा है तो फिर सामने वाली टीम डोमिनेट करती है। And for a long time we haven't seen that sort of atmosphere at Old Trafford, but this season things are changing. Old Trafford are, is becoming a fortress once again, and that's what I like to see from Old Trafford, from our fans, कि वो बैक कर रहे हैं प्लेयर्स को, वो चैंट्स कर रहे हैं। एंड देखो जितना ज़्यादा आप फैंस को इन्वॉल्व कर पाते हो ना, उतना ज़्यादा आपके फेवर में गेम जाता है। Why Man City always struggle at Anfield? Because of the Kop end, because of the atmosphere the Kop end creates, and not just the Kop end, the entire Anfield creates. We have to make sure वो ओल्डट्रैफर्ड जो हमें याद है, वो ओल्डट्रैफर्ड जो जाना जाता है अपने फैंस के लिए, अपने, अपने फैंस की बैकिंग के लिए, वो आज हमें देखे मैच में। And to make sure that we suffer the least, आपको हर एक इंस्ट्रक्शन जो मैनेजर देखकर उतर रहा, मतलब आपको उतार रहा है, वो आपको फॉलो करना पड़ेगा। मिनिमम परसेंटेज ऑफ एरर आपको लेके चलना पड़ेगा, क्योंकि अगर आप वो एरर्स ज़्यादा करोगे तो लास्ट टाइम जो हुआ था वही केस होगा। देखो as a United fan I am confident about my team, but I am not so over confident कि हम भाई ये कर देंगे वो कर देंगे। I am being realistic here. United के लिए अभी अगर सिचुएशन में देखूं दोनों तरफ की, तो अगर ड्रॉ निकलता है I think it would be a perfect perfect solu मतलब गेम फॉर अस। जीतेंगे तो वो तो फिर अल्टीमेटली परफेक्ट गेम हो जाएगा। और इस गेम पे बहुत सारे टीम्स की निगाहें होंगी, टॉटनम हॉटस्पर्स की होंगी, लिवरपूल की होंगी, न्यूकासल की होंगी, इवन आप कह सकते हो आउटसाइड चांस में ब्राइटन वगैरह भी देख रही होंगी कि अगर यूनाइटेड पॉइंट्स ड्रॉप करती है और अभी उन्हें और भी बड़े ओपोनेंट्स के अगेंस्ट खेलना है, तो we can also get into that top four वाला जोन और ऐसा वैसा। अगर हम जीत जाते हैं we can say that we have to protect our lead and we are one of the favourites to finish inside top four, which we were not predicting us to be, but हम हो जाएंगे। लेकिन आज की डार्बी में मज़ा बहुत आने वाला है। आपको पता है आपको मैच कहाँ देखना है, at Onemufc at five P M. यहीं पर मिलेंगे, बात करेंगे मैच के बारे में, लाइनअप्स के बारे में। तब तक लिए मिलते हैं बाद में। और हैप्पी लोहड़ी, कल थी, विश करना भूल गया था। Happy Makar Sankranti and good bye, take care, all the best for the derby.